हेलो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हमारी जो है मैथमेटिक्स की previous year question paper की सीरीज़ चल रही है। इससे पहले हमने 2018 का सेट ए डिस्कस कर लिया है, सेट बी भी डिस्कस कर लिया है और आज का हमारा टॉपिक आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। आज हम लोग mathematics class tenth CG board में previous year question paper 2018 का सेट सी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इससे पहले आ, कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, अगर आपने इसके पहले के दो सेट नहीं स्टडी किए हैं, उसको नहीं देखा है, तो सबसे पहले आप जाओ सेट ए देखो 2018 का, उसके बाद सेट बी, उसके बाद आप सेट सी बनाइए, तभी आपको इसका अच्छे तरीके से बेनिफिट मिल सकेगा, नहीं तो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। चीज़ें बहुत सारी रिपीट होती हैं, तो आप सेट ए ज़रूर बनाओ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, सेट सी आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, और वीडियो को शेयर ज़रूर करना सभी दोस्तों के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहुंच सके। तो चलिए सबसे पहले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अपन डिस्कस करते हैं और क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं क्या पूछता है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में नज़र आ रहा है, देखो पहला क्वेश्चन है choose and write the correct option. तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे देखिए, हिंदी में भी अपन देखते हैं और इंग्लिश में भी अपन डिस्कस करते हैं। हिंदी में द्विघात समीकरण के मूल होते हैं, ठीक है, मूल यानी इंग्लिश में इसको रूट्स बोलते हैं। english medium में आप इसको देख सकते हो, the roots of quadratic equations are. एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कितने रूट होते हैं। तो सबसे पहली बात देखो, द्विघात समीकरण या इसी को अपन इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसे इक्वेशन को बोलते हैं जिसका मैक्सिमम पावर टू होता है, यानी जिसका घात जो है वो क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए सबसे बड़ा घात। तो इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है a x square plus b x plus c equal to zero. ठीक है, यहाँ पर जो पावर आपको दिख रहा है, इस पावर को थोड़ा सा आप देखो ना, this is maximum power two. इसी वजह से इस इक्वेशन को क्या बोलते हैं, द्विघात समीकरण या क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब एक चीज़ आप ध्यान से समझ लीजिए, किसी इक्वेशन का ध्यान से समझिएगा मेरी बात, नहीं आपको हर जगह काम आएगा। किसी इक्वेशन का जो पावर होता है, मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर, ठीक है, जैसे इस इक्वेशन में मैक्सिमम पावर कितना दिख रहा है हमको, टू। तो किसी इक्वेशन का मैक्सिमम पावर जितना होता है, जितना होता है, ये हिंदी में लिख दे रहा हूं मैं, उतने ही उसके मूल होते हैं। ये जो मूल दिख रहा है ना रूट, उसको मैं रूट लिख दे रहा हूँ, उतने ही उसके रूट होते हैं। तो उम्मीद है ये आपको याद रह जाएगा, ठीक है ना। तो देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मैक्सिमम पावर कितना होता है, टू, तो इसका मतलब है इसमें रूट भी कितने होंगे, आंसर है टू, ठीक है ना। जितना मैक्सिमम पावर उतना ही रूट। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। यहाँ से भी आप ये ऑप्शन नंबर आ वाला करेक्ट कर लेंगे, दिस इज करेक्ट ऑप्शन. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन है, देखो मैं इंग्लिश हिंदी दोनों में पढ़ता हूँ। देखो रूट टू प्लस वन और रूट टू माइनस वन का समांतर माध्य क्या है। समांतर माध्य को इंग्लिश में आप एरिथमेटिक मीन बोलते हो। मीन निकालने का सीधा सा मतलब ये है, देखो एरिथमेटिक मीन ना, एरिथमेटिक एरिथमेटिक मीन को मैं एक्स बार से दिखा सकता हूँ, ठीक है। इसको निकालने का सीधा सा मतलब ये होता है कि जितने नंबर हैं जोड़ो और जितनी उनकी संख्या है नंबरों की उससे डिवाइड कर दो। ये आपने पढ़ रखा है पहले भी, सोलहवें चैप्टर का टॉपिक है। हालांकि ये क्वेश्चन आपके एपी में दिया गया है, चौथे चैप्टर में आपके एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में, समांतर जो श्रेणी वाला चैप्टर है उसका ये क्वेश्चन है। निकालने का तरीका वही है जैसे आप एवरेज निकालते हो, सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन, जितने नंबर या जितने ऑब्जर्वेशन दिए हैं सबको जोड़ो, सम निकालो और डिवाइड किससे कर दो, नंबर ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन, जितने हैं जितने नंबर हैं उससे डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन। ठीक, बात समझ में आ गई आपको। अब देखो अपन क्या करते हैं ना, यहाँ पे नंबर दो कौन से दिए हैं, एक नंबर है देखो रूट टू प्लस वन और एक है रूट टू माइनस वन, दो एठो नंबर है, तो हम ये लिख दिए पहला नंबर देखो रूट टू प्लस वन और जोड़ना है किसको, दूसरे नंबर को, दूसरा नंबर है रूट टू माइनस वन। तो एक नंबर हमारा ये हो गया और एक नंबर हमारा ये हो गया, दोनों नंबर जोड़े, चूंकि दो ठो नंबर है इसलिए डिवाइड भी किससे होगा, दो से। अब देखो root two root two, root root वाले साथ में जुड़ेंगे, तो देखो ये कितना रूट टू है, वन रूट टू, एक ही टू है ना, देखो एक रूट टू, ये भी क्या ठो रूट टू है, एक रूट टू, दोनों का साइन प्लस है, दोनों जुड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, एक रूट टू प्लस एक रूट टू, कितने रूट टू हो गए, दो रूट टू। और इसको देखो वन नंबर है माइनस वन नंबर है, दोनों नंबर नंबर साथ में जुड़ेंगे, प्लस वन और माइनस वन आपस में कट जाएंगे, अपोजिट साइन सेम नंबर कट गए, तो ये तो खत्म हो गया, नीचे टू बचा, नीचे का टू ऊपर का टू कैंसिल हो गया और सिर्फ क्या बचा देखो रूट टू, ये आपका आंसर हो गया। यही क्या है, एरिथमेटिक मीन, शॉर्टकट में आप इसको ए एम लिख सकते हो ना, ये हमारा आंसर हो गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है हमारा देखो sec square theta minus one का मान क्या होगा, the value of sec square theta minus one. पिछले वीडियो में हमने आपसे बात की थी कि हमारे यहाँ ट्रिग्नोमेट्री में दो तीन आइडेंटिटीज चलती हैं।
आइडेंटिटीज़। उसमें मैंने पहली आइडेंटिटी आपको बताई थी, sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। दूसरी आइडेंटिटी जो अभी हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ये आइडेंटिटी होती है one plus tan square theta is equal to sec square theta. ये इसके डिटेल लेक्चर हमारे चैनल पर मिलेंगे, जिसको शौक हो वो जा कर के डिटेल देख सकता है। इनिशियल लेक्चर ज़रूर देखा करो बच्चों, वो बहुत काम की बनाए हैं मैंने। तीसरा हमारा जो आइडेंटिटी है वो है one plus cot square theta is equal to cosec square theta. हर एक में स्क्वायर होता है, ध्यान से देखो। यहाँ पर जो आइडेंटिटी हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो ये सेकंड नंबर की आइडेंटिटी है, ठीक, क्योंकि सेक इसी में आता है और हमारे क्वेश्चन में सेक स्क्वायर दिया है, देखो ये, तो हम यहाँ से ये सेकंड आइडेंटिटी यूज़ करेंगे। तो हमको पता है, देखो we know that one plus tan square theta किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। अगर मैं इस वन को ध्यान से देखना, अगर मैं इस वन को इक्वल साइन के उस पार भेज दूं, उस पार इक्वल साइन के, तो ये वन इधर देखो पॉजिटिव है, पॉजिटिव उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, निगेटिव। तो इसको मैं उधर भेज रहा हूं ना, देखना इधर है सेक स्क्वायर थीटा, अब उधर का वन ट्रांसफर होके इधर आया तो क्या बन गया, माइनस वन। और यही वो चीज़ है जो क्वेश्चन में हमसे पूछी गई है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ऊपर हिंदी में देखो या इंग्लिश में कहीं भी देखो, यही चीज़ है। तो इस पार क्या बचा, टेन स्क्वायर थीटा। इसका मतलब है सेक स्क्वायर थीटा की जगह, सेक स्क्वायर थीटा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, यानी sorry sec square theta minus one की जगह क्या लिख सकता हूँ, टेन स्क्वायर थीटा, और यही मेरा आंसर होगा। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, देखो सा वाला टेन स्क्वायर थीटा, इसमें C tan square theta. So this is our correct option. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन है, देखो यदि सावधि जमा खाते में ब्याज की गणना तिमाही आधार पर की जाती है तो वार्षिक दर को लिया जाना चाहिए, वार्षिक दर कितना लिया जाना चाहिए, ये है असल में क्वेश्चन। इंग्लिश में इसी क्वेश्चन को अपन बोलेंगे if the interest calculation is done, ब्याज कैल-, ब्याज का गणना इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे कर रहे हैं, देखो is done quarterly basis. Quarterly का मतलब होता है हर तीन महीने में, ये ऊपर लिखा भी है देखो गणना तिमाही आधार पर, तो इसका मतलब क्या होता है, तीन महीने में ब्याज की गणना हो रही है, तीन महीने में ब्याज की गणना कर रहे हैं ना। फिर से देखो ध्यान से, if the interest calculation is done on quarterly basis in the fixed deposit account, कैसा अकाउंट है ये, ये रिकरिंग नहीं है ना, ये फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट है। फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट जिसको आप सावधि जमा खाता बोलते हो ना हिंदी में, fixed deposit account. Then the annual rate should be taken as, मैंने 2018 के सेट बी और सेट ए में भी ये बात आपको अच्छे से समझाई है, वापस से सेट सी में ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ध्यान से समझिएगा ना।
देखिए वो ये बोल रहे हैं कि हम, जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि आप, मैं, मेरी एक बैंक है, मैं आपको बोलता हूँ कि ऐसा करो मेरी बैंक में आप पैसा जब जमा करोगे ना तो हम आपको क्या बेनिफिट देंगे, आपको बेनिफिट ये देंगे कि हम आपके खाते में हर तीन महीने में ब्याज लगा देंगे। यानी मेरी बैंक आपको कब कब ब्याज देगी, तो आंसर है तीन तीन महीने में बैंक में आपके खाते में हम ब्याज लगा दिया करेंगे हर तीन महीने में। तो सीधी सी बात है, आपको क्या कैलकुलेट करना है, देखो शॉर्टकट तरीका क्या है, आपको ये देखना है कि एक साल में कितनी बार तीन महीने आते हैं, कितनी बार तीन महीने आएंगे। करके देखो बारह महीने होते हैं तो तीन तीन महीना कै बार आया, तो आप ये अच्छे से समझ जाओगे कि कितनी बार आएगा, चार बार, फोर टाइम्स। एक साल में तीन तीन महीना कै बार आएगा, चार बार आएगा। तो जितनी बार इंटरेस्ट लगता है, भाई हर तीन महीने में ब्याज लगेगा और तीन महीना कै बार आएगा एक साल में, चार बार आएगा। इसका मतलब है ब्याज कै बार लगेगा, चार बार लगेगा। तो जितनी बार ब्याज लगता है खाते में, रेट के भी उतने ही टुकड़े हो जाते हैं। तो रेट के भी कितने टुकड़े हो जाएंगे, चार टुकड़े। ठीक, रेट के भी कितने टुकड़े हो जाएंगे, चार टुकड़े। इस बात को बहुत अच्छे से समझो। देखो कब कब ब्याज लग रहा है उसको आप ध्यान से निकाल लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों को पढ़ के। इसमें पढ़ने से समझ में आता है कि कंपनी क्या बोलती है, बैंक क्या बोलती है कि हम इंटरेस्ट कब कब कैलकुलेट कर देंगे आपके खाते में, हर तीन महीने में ब्याज लगा देंगे, यानी इंटरेस्ट दे देंगे। तब आपको ये सोचना है कि एक साल में कै बार तीन महीना आता है, तो आप कैलकुलेट करके देखो एक साल में कितनी बार तीन महीने आते हैं, चार बार। इसका मतलब है एक साल के अंदर कितनी बार ब्याज लगाएगा आपके खाते में, चार बार। जितनी बार ब्याज लगाया जाता है उतने ही टुकड़े रेट के करने हैं। तो चार बार ब्याज लग रहा है तो रेट की भी कितने टुकड़े कर देंगे, चार, यानी रेट को चार से डिवाइड कर देंगे। इसको बोलते हैं वन फोर्थ ऑफ रेट। ऊपर कुछ नहीं तो वन तो दिख ही रहा है ना, this is one fourth of rate. Rate के चार टुकड़े हो गए, एक चौथाई कर दिया हमने रेट को। तो यहाँ देखो कौन सा ऑप्शन हमको दिख रहा है, वन फोर्थ बी वाला। तो this is our option, एक चौथाई। बात समझ में आ गई होगी उम्मीद है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन है, बिंदु दो और माइनस चार निर्देशांक समतल के किस चतुर्थांश में होगा? In which quadrant will the point two minus four. अब मैंने इसको भी पहले ही बता रखा है आपको, टू कॉमा माइनस फोर। यहाँ आप सबसे पहले एब्सीसा लिखते हो जिसको आप एक्स कोऑर्डिनेट बोलते हो, उसके बाद कॉमा लगाते हो, फिर वाई कोऑर्डिनेट लिखते हो ब्रैकेट के अंदर ये। तो ये आपका एक्स कोऑर्डिनेट हो गया, ये आपका वाई कोऑर्डिनेट हो गया। देखो टू के सामने कौन सा साइन है, पॉजिटिव, इसका मतलब है एक्स कैसा है, पॉजिटिव। वाई फोर है, फोर के सामने कौन सा साइन, निगेटिव, इसका मतलब है वाई कैसा है, निगेटिव। अब आपको ये देखना है कि एक्स पॉजिटिव वाई निगेटिव किस क्वाड्रेंट में होता है। तो मैंने ये क्वाड्रेंट सिस्टम ऐसे बनाया और आप सब जानते हो कि इस तरफ एक्स क्या होता है, पॉजिटिव, इधर एक्स क्या होता है, निगेटिव, इधर वाई क्या होता है, यहाँ पर वाई इस डायरेक्शन में पॉजिटिव होता है ना, पॉजिटिव वाई, और नीचे की तरफ वाई कैसा रहता है, निगेटिव, ये ठीक है। आप ध्यान से देखो x कैसा चाहिए, पॉजिटिव, y कैसा चाहिए, निगेटिव। पॉजिटिव x तो यही है ये, ठीक, ये वाली लाइन। और y कैसा चाहिए, निगेटिव। निगेटिव y कहाँ होता है, नीचे की तरफ। तो अब इन दोनों लाइन के बीच में कौन सा एरिया फंसा, ये वाला। और ये कौन सा क्वाड्रेंट है, ये चौथा क्वाड्रेंट है। इसलिए ये वाला जो पॉइंट है टू कॉमा माइनस फोर, हालांकि इसको मैं दिखाना नहीं चाहता, दिखाना चाहूँ तो मैं ऐसे बना के दिखा सकता हूँ तुमको। देखो x की तरफ कितना, दो, so this is one, this is two, ये ना। y की तरफ कितना जाना है, माइनस फोर नीचे होता है, देखो वन टू थ्री और ये माइनस फोर दिख गया ना। तो माइनस फोर वाली लाइन ग्राफ कॉपी में ऐसे जाती है और टू वाली लाइन ग्राफ कॉपी में लगभग ऐसे आती है ये, ठीक। दोनों लाइनें कहाँ मिली, यहाँ पर मिली। तो ये वो पॉइंट है जिसका एड्रेस कितना होगा, टू कॉमा माइनस फोर। और ये किस क्वाड्रेंट में फंसा, तो आंसर है ये चौथे क्वाड्रेंट में फंसा। क्यों? क्योंकि पहला क्वाड्रेंट हमारा ये होता है, दूसरा क्वाड्रेंट ये होता है, तीसरा क्वाड्रेंट ये होता है, चौथा क्वाड्रेंट ये होता है। ये ऐसे चलता है घड़ी की उल्टी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज अपन इसमें देखते हैं। तो ये जो पॉइंट है वो किस क्वाड्रेंट में फंस रहा है, देखो, देखो चौथे क्वाड्रेंट में। इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, फोर्थ क्वाड्रेंट या चतुर्थ चतुर्थांश। ठीक, समझ आ गया होगा उम्मीद है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ हमारा fill in the blanks start होता है और इसमें पहला क्वेश्चन है the sum of five x plus two ये और three x minus two will be, इन दोनों का सम योग कितना होगा। तो फाइव एक्स प्लस टू है और इसमें किसको जोड़ना है, थ्री एक्स माइनस टू को। तो मैंने पहले ही बताया आपको पिछले वीडियो में, एक्स वाला एक्स वाले के साथ जुड़ता है। तो पाँच एक्स और तीन एक्स कितने हो गए, आठ एक्स, और नंबर नंबर एक साथ जुड़ते हैं, ये प्लस टू है, ये माइनस टू, ये कैंसिल हो गया, प्लस टू माइनस टू cut जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। तो सिर्फ क्या बचा हमारा एट एक्स, इसलिए यहाँ पर आंसर भी कितना आएगा, एट एक्स। ठीक, ये एट एक्स हमारा आंसर हो गया। समझ रहे हो ना, अच्छे से समझते जाना। दूसरा क्वेश्चन देखो, the corresponding sides of the similar polygons are. जब दो पॉलीगॉन सिमिलर हो जाते हैं, पॉलीगॉन मतलब कोई भी ऐसा फिगर जो चारों तरफ से क्लोज हो और कम से कम उसमें तीन ठो साइड हो। तो ऐसा मैं एग्जांपल के लिए ट्राइंगल ही ले लेता हूँ, जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी ट्राइंगल का ही एग्जांपल आपको दिया था, एक बड़ा एक छोटा बना देता हूँ। ये दोनों फिगर हम मान लेते हैं कि ये क्या है, सिमिलर हैं। सिमिलर जब होते हैं दो फिगर तो इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर हो जाते हैं। ये बराबर वाला क्वेश्चन ना 2018 सेट बी में आया था, ठीक। ये तो ये एंगल करस्पॉन्डिंग के आपस में इक्वल हो जाते हैं, सेम सेम हो जाते हैं, ठीक है। तो एंगल आपस में इक्वल होते हैं, लेकिन यहाँ पर उसने एंगल नहीं पूछा है बच्चों। देखो उसने क्या पूछा है, साइड। ये देखो साइड, करस्पॉन्डिंग साइड्स के बारे में पूछा है, समरूप बहुभुज की संगत भुजाओं के बारे में उन्होंने पूछा है। तो याद रखना एंगल्स सिमिलर पॉलीगॉन के बराबर होते हैं, लेकिन साइड्स बराबर नहीं होते, साइड्स का रेशियो बराबर होता है। जैसे अगर मैं इसको नाम दूं, ये ट्राइंगल ए बी सी है और ये ट्राइंगल पी क्यू आर है, तो इस साइड का करस्पॉन्डिंग भाई कौन सा साइड होगा इसमें, यही होगा। तो ए बी वाली साइड का करस्पॉन्डिंग भाई कौन, पी क्यू, इन दोनों का हम रेशियो ले रहे हैं। रेशियो को आप ऐसे लिख सकते हो डिवाइड में। बी सी वाली साइड का करस्पॉन्डिंग भाई कौन होगा, ये क्यू आर। तो हमने बी सी के नीचे किसको लिखा, जो उसका करस्पॉन्डिंग है क्यू आर। फिर यहाँ देखो ए सी वाली साइड का करस्पॉन्डिंग भाई कौन होगा, पी आर। तो यहाँ पे हम ए सी के नीचे यानी ए सी के साथ रेशियो में किसको लिखेंगे, पी आर को। और ये सब रेशियो साइड्स, ये करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो लिख दिए मैंने, सभी करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो आपस में बराबर होते हैं सिमिलर फिगर के। ये बात आपको याद रखना है। और एक चीज़ और ध्यान से समझिए कि जब भी दो रेशियो इक्वल होते हैं, जैसे ये एक रेशियो हो गया, ये दूसरा रेशियो हो गया, दो रेशियो जब इक्वल होते हैं इक्वल, तो उसको बोलते हैं प्रोपोर्शनल, प्रपोर्शन या प्रोपोर्शनल, ये याद रखेंगे आप। तो इसमें आप ऑप्शन में क्या लिखोगे आंसर में, प्रपोर्शन, ये मैंने लिख दिया यहीं पे सामने ही फंस गया ये प्रपोर्शन। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, रेशियो को बोलते हैं अनुपात और प्रपोर्शन को बोलते हैं समानुपात। तो आप यहाँ पे हिंदी में अगर लिखना चाहें तो आप क्या लिखेंगे, समानुपात। ठीक, हिंदी माध्यम वाले बच्चे अगर देख रहे हो तो अच्छे से इसको नोट कर लो, समानुपात होता है। उम्मीद है समझ गए होंगे। एंगल बराबर होते हैं करस्पॉन्डिंग के, लेकिन करस्पॉन्डिंग साइड्स आपस में बराबर नहीं होती, करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो आपस में बराबर होता है, और जब दो रेशियो बराबर होते हैं तो उसको हम प्रोपोर्शन बोलते हैं, समानुपात बोलते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The ordinate of any point on the x axis is, ordinate का मतलब होता है वाई कोऑर्डिनेट, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट को एब्सिसा बोलते हैं, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने देखा है तो आपको याद होगा भाई ना, नहीं देखे हो तो कोनो बात ही नहीं है। तो एक्स एक्सिस पर, जैसे मैं मिसाल के तौर पर ये एक्स एक्सिस बना दे रहा हूँ, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस में कोई भी पॉइंट लो, जैसे ये पॉइंट ले लिए। अब इसमें वाई कब जिंदा होगा, वाई तब जिंदा होता है जब आप वाई की तरफ इधर बढ़ो या इधर बढ़ो। अगर ऊपर नीचे जा ही नहीं रहे, इसी एक्स एक्सिस वाली लाइन में हो, तो y कितना रहेगा, जीरो। इसका x coordinate तो कुछ होगा लेकिन y coordinate zero होगा, और y coordinate को ही क्या बोला जाता है, ऑर्डिनेट, जो यहाँ लिखा है उसने ना, ये ऑर्डिनेट बोलते हैं y coordinate को, ठीक है, कोटि हिंदी में बोलते हैं इसको। तो ये ज़ीरो होता है बच्चों। तो इसको आप चाहो तो ऐसे भी ज़ीरो लिख सकते हो, ऐसे भी ज़ीरो लिख सकते हो। This is our answer. अगला हमारा जो क्वेश्चन है देखो, शिक्षा उपकर राशि पर लगाई जाती है। शिक्षा उपकर, उपकर किस राशि पर लगाई जाती है? एजुकेशनल सेस यानी टैक्स ही है ये। Educational tax is payable on, educational tax किस पर लगाया जाता है? तो याद रखिएगा टैक्सेबल इनकम पर लगाया जाता है। इस पर मेरा पूरा डिटेल लेक्चर मौजूद है। अभी मैं अगर इस पर डिटेल दूंगा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए आप चाहें तो जा करके चैप्टर नंबर एट का बैंकिंग एंड टैक्सेशन में जो सेकंड पार्ट है हमारा, सेकंड एक्सरसाइज, उसका इंट्रोडक्टरी लेक्चर आप देख लो, मैंने बहुत डिटेल से समझाया है। टैक्सेबल इनकम भी आप लिख सकते हो या आप चाहो तो टैक्सेबल अमाउंट भी लिख सकते हो ना, दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन, टैक्सेबल अमाउंट, ठीक है। हिंदी में देख लेना भाई इसको क्या बोलते हैं, किस राशि पर लगाया जाता है। टैक्स को तो कर बोलते हैं, ठीक है। चलो देख लीजिएगा हिंदी में इसको, इंग्लिश में टैक्सेबल इनकम या टैक्सेबल अमाउंट कुछ भी आप लिख सकते हो ना। नीचे का लास्ट क्वेश्चन है, if the diameter of circle is 20 then its radius will be. आपको डायमीटर दिया हुआ है ना, d is equal to 20, तो रेडियस पूछा है, आर कितना होता है, हमेशा डायमीटर का आधा, तो अगर डायमीटर 20 दिया है तो आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा 10, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा 10 सेंटीमीटर। उम्मीद है ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं, अब सीधे यहाँ से हम लोग क्वेश्चन आंसर की तरफ, सॉरी अभी तो ट्रू फॉल्स है, ट्रू फॉल्स पहले देख लेते हैं जल्दी जल्दी फटाफट, उसके बाद बढ़ते हैं प्रश्न और उत्तर की तरफ और फिर आगे की चीज़ें डिस्कस करते हैं वन बाय वन। तो देखो सत्य और असत्य में हमको जवाब देना है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, एक घनाभ के आकाशीय विकर्णों की संख्या 4 होती है। इंग्लिश में क्या बोलेंगे, the number of space diagonals of a cuboid is 4। Same question जो 2018 सेट बी में रिपीट हुआ है, उसमें क्यूब के लिए पूछा है, यहाँ पे क्यूबॉइड के लिए पूछा है। तो जो एक्सप्लेनेशन मैंने वहाँ दिया है वही एक्सप्लेनेशन यहाँ भी होगा। तो अगर आपने 2018 का पेपर देख लिया है तो आप इसका जवाब बहुत आसानी से लिख सकते हो, वहाँ डिटेल्स मैंने समझा दिया है, इसलिए यहाँ पर हम वो डिटेल डिस्कस नहीं कर रहे। तो 4 स्पेस डायगोनल होते हैं कि नहीं होते हैं, ये हमने वहाँ ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। बिल्कुल जी हाँ होते हैं, तो ये हमारा क्या होगा, ट्रू, 4 ही होते हैं। और वहाँ पर 2018 सेट बी में देखोगे तो वहाँ पर उसने कितना 8 दिया है या 16 दिया है ऐसे कुछ, तो आप वहाँ से भी इसको फॉल्स साबित कर सकते हो, ठीक है ना। हम्म, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्या है हमारा, हम्म, 2018 सेट बी में वहाँ पर 8 दिया हुआ है ना, तो वो फॉल्स था वहाँ, और यहाँ पर 4 दिया है जो कि बिल्कुल करेक्ट है। वहाँ मैंने एक्सप्लेन भी किया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, the interesting line, sorry the intersecting line of the circle intersect at 3 point. वृत्त की छेदक रेखा वृत्त को 3 बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है क्या? हम्म, इस क्वेश्चन को समझो ध्यान से। <clears throat> The intersecting line of the circle intersect at 3 point, कहने का मतलब यह है कि देखो भैया एक सर्कल है, ठीक, एक लाइन मैं यहां से गुजार रहा हूं, ठीक, कहीं से भी आप पास कराओ, किसी भी एंगल ऊपर नीचे दाएं बाएं जहां से तुम्हारा दिल करे, ये मान लो एक लाइन में ऐसे पास कराया, तो एक लाइन सर्कल को क्या 3 पॉइंट पे काटती है, इंटरसेक्ट करती है, 3 पॉइंट पे काट के गुजरती है? तो देख लो, ये रहा पहला पॉइंट जहां पे इस लाइन ने सर्कल को काटा, ये रहा दूसरा पॉइंट जहां पे इस लाइन ने सर्कल को काटा, तो कै जगह काटा, सिर्फ 2 जगह काटा, 2 पॉइंट पर, तो तीन पॉइंट पर नहीं काटता है कोई भी सीधा लाइन एक सर्कल को, सिर्फ दो पॉइंट पर काटता है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स। ठीक है ना, समझ गए। ओके, नेक्स्ट लेते हैं तीसरा। <clears throat> साइन थर्टी डिग्री का मान रूट थ्री अपॉइंट टू होता है। The value of sine thirty is root three upon two. इसके लिए आपको टेबल अच्छे से याद होना चाहिए। ये साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू है तो ये फेल हो गया। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू वन बाई टू होता है, ये याद रखना, ठीक है। तो ये फॉल्स है आपका, गलत। अगला क्वेश्चन देखो, the sum of two odd number is always odd number. दो विषम संख्याओं का जोड़, दो विषम संख्याओं का योग क्या हमेशा एक विषम संख्या ही आता है? तो एग्जाम्पल ले लेते हैं ना यार। देखो, एक ऑड नंबर थ्री, दूसरा ऑड नंबर फाइव, मैंने दोनों जोड़ा, दोनों ऑड नंबर है, कितना आ गया आठ। लेकिन ये विषम संख्या नहीं है, ये तो सम संख्या है, दो से डिवाइड हो जाती है। और यहाँ क्या बोला है, दो विषम संख्याओं का योग सदैव विषम संख्या होती है। आंसर है नहीं, सम संख्या होती है, तो ये हमारा फॉल्स हो गया। तो अगला क्वेश्चन अपन लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन है पांचवा। देखो, समीकरण seven x minus four y, मैं यहाँ साइड में लिख देता हूँ इसको, seven x minus four y is equal to p. ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन ये बोलता है देखो कि x की जगह पर तीन रखने पर, x का मान कितना रखेंगे तीन, और y का मान चार रखने पर क्या p का मान पाँच आता है? ये सत्य है या असत्य है? तो चलो देख लेते हैं भाई। x की जगह क्या रखवाना चाह रहा है वो थ्री, तो जहाँ x है वहाँ तीन रख दिए। Y की जगह क्या रखवाना चाह रहा है फोर, तो जहाँ y है वहाँ फोर रख दिए, और p की वैल्यू हम निकाल लेते हैं। ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे आपस में, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये फोर फोर जा सिक्सटीन पी। इक्कीस में सोलह गया, कितना आया पाँच is equal to P. तो देखो p की वैल्यू कितनी आई पाँच। तो हाँ भैया ठीक है, ये क्या होगा ट्रू, क्योंकि p का मान पाँच आता है और इन्होंने भी कहा है p की वैल्यू फाइव आती है कि नहीं, तो बिल्कुल करेक्ट है हमारा ये ऑप्शन। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ट्रू फॉल्स हो गया हमारा। अब यहाँ से क्वेश्चन आंसर स्टार्ट होता है, चलिए देखते हैं। तो ये पहला प्रश्न है, if the polynomial p of x is equal to three x cube minus four x square plus seventeen, then find the value of p of minus one and p of zero. हालांकि ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं सेट ए में भी और सेट बी में भी, तो उम्मीद है कि आपको अब जल्दी जल्दी समझ में आ जाएगा ये और आपको कोई परेशानी इसमें नहीं होगी। ठीक, तो सबसे पहले गिवन, इसमें जो पॉलिनोमियल हमको दिया है जिसको बहुपद हम बोलते हैं उसको हम नोट कर लेते हैं पहले। थ्री एक्स का power three minus four x का पावर टू और प्लस सेवनटीन।
अब यहाँ पर देखो क्या रखना है, एक बार हमको p of minus one निकालना है। ये माइनस वन किसकी जगह पर है, तो यहाँ देखो जो पॉलिनोमियल ये हमको दिया हुआ है p of x, तो p of x है ये अंदर ब्रैकेट के अंदर, तो यहाँ ब्रैकेट के अंदर माइनस वन, इसका मतलब है x की जगह माइनस वन रखना है, और एक बार x की जगह क्या रखना है, ये यहाँ देखो ज़ीरो। तो चलो एक बार हम क्या पुट करेंगे, at x is equal to क्या लेना है, माइनस वन। इस पर चेक कर लेते हैं p of x कितना आता है। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ माइनस वन रखते चलो पूरे इक्वेशन में। यहाँ पर x की जगह माइनस वन रखा, x का पावर थ्री है तो माइनस वन का power three, minus four, x की जगह माइनस वन, इसका पावर टू और प्लस सेवनटीन। चलो अब एक चीज़ आप ये ध्यान में रखो कि निगेटिव का, ये ध्यान में समझना, ध्यान से समझना, निगेटिव का पावर अगर कोई ऑड नंबर है, विषम संख्या, तो आंसर में हमेशा निगेटिव आएगा, ठीक। और अगर निगेटिव साइन का पावर कोई सम संख्या है जिसको आप लोग इवन बोलते हो, तो फिर इसका आंसर हमेशा कैसा आता है, पॉजिटिव आता है, याद रहेगा आपको। तो चलिए अब यहाँ देखिए, this is three और और यहाँ पर आप देखो माइनस वन का पावर क्या है, ऑड नंबर ही है। तो मैंने भी आपको बताया निगेटिव चीज़ का पावर जब ऑड नंबर होता है, विषम संख्या होता है, तो ऑप्शन आंसर में हमेशा क्या आता है, माइनस, ठीक। और वन का क्यूब, वन का चाहे कोई भी पावर है वो तो वन ही आएगा, ठीक, ओके। यहाँ पर देखो निगेटिव का पावर टू है और वन का पावर भी टू है, दोनों का पावर आप मानेंगे ना, माइनस का भी और वन का भी। तो माइनस साइन का पावर जब कोई इवन नंबर हो, यहाँ मैंने बताया ना सम संख्या, तो आंसर में क्या आता है, पॉजिटिव। तो ये चीज़ तो पॉजिटिव हो गई अंदर, वन का पावर टू, वन का पावर कुछ भी हो वो तो वन ही रहता है। और यहाँ पे आया सत्रह, ठीक, समझते जाना कैसे कर रहे हैं। अब थ्री इंटू माइनस वन क्या होगा, minus three, four into one क्या होगा, फोर, ये माइनस साइन पहले से है फोर पर ना, प्लस सेवनटीन। अब ये दोनों देखो क्या है, पॉजिटिव, दोनों निगेटिव हैं तो दोनों साथ में सॉल्व कर लेते हैं। माइनस माइनस क्या होता है, देखो जी, माइनस माइनस क्या होता है, क्या करना रहता है, प्लस, माइनस माइनस प्लस, यानी करना आपको एडिशन है। तो तीन और चार दोनों जुड़ के कितने हो गए, सात। इस सात पर कौन सा साइन लगेगा, जो बड़े वाले पर था, तीन बड़ा है कि चार बड़ा है, चार, और चार में निगेटिव साइन है इसलिए सेवन पर भी निगेटिव साइन आया, और प्लस सत्रह। बात समझ रहे हैं। अब देखो ये माइनस, ये प्लस, माइनस और प्लस, क्या करना होता है, कौन सा ऑपरेशन बनता है, निगेटिव, यानी सब्ट्रैक्शन बनता है। तो इन दोनों को माइनस करना है, तो बड़े वाले से छोटे वाले को घटा दो, सत्रह में से सात गया, कितना बचा, दस, और साइन इस पर बड़े वाले के लगेगा, बड़ा कौन है, सत्रह, सत्रह प्लस साइन में है तो ये भी प्लस साइन में आएगा। सो पी ऑफ माइनस वन कितना आया हमारा, टेन, ये हमारा आंसर हो गया। अब इसी तरह से अपने को क्या निकालना है, पी ऑफ ज़ीरो।
तो ये हमारी पहली सॉल्यूशन थी और दूसरा सॉल्यूशन हमको क्या निकालना है, एट पी ऑफ ज़ीरो का क्या मतलब है, एक्स की जगह अब क्या रखना आपको ज़ीरो, तो at x is equal to zero रखते चलो, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ ज़ीरो पुट कर दो इक्वेशन में। थ्री एक्स की जगह ज़ीरो, ज़ीरो का पावर थ्री, फोर एक्स की जगह ज़ीरो और पावर में टू लिखा हुआ था, और ये प्लस सत्रह। हम सब जानते हैं ज़ीरो का पावर कुछ भी हो वो तो ज़ीरो ही रहता है, यहाँ भी ज़ीरो का पावर कुछ भी हो zero, and this is plus seventeen. Zero से कोई भी नंबर मल्टीप्लाई होगा ज़ीरो, ज़ीरो से कोई भी नंबर मल्टीप्लाई होगा zero, and this is only plus seventeen. Zero zero लिखने की ज़रूरत नहीं है, प्लस सेवनटीन का प्लस भी लिखने का ज़रूरत नहीं है। तो पी ऑफ ज़ीरो कितना आया, सत्रह। This is our P of zero answer. उम्मीद है ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन रेशियो एंड प्रोपोर्शन से है। इसमें देखिए ऐसा क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर चुके हैं already set A set B में। फिर से यहाँ पर हम डिस्कशन करते हैं। गिवन क्या क्या दिया है देखो, x is to, ये रेशियो की निशानी है ना, ten and this is proportional to, समानुपात बोलते हैं इसको, फिफ्टीन अनुपात ट्वेंटी फाइव। ठीक है, हिंदी इंग्लिश में मिक्स कर दे रहा हूँ। तो चार नंबर जब प्रपोर्शन में होते हैं, प्रपोर्शन की निशानी ये चार बिंदु बीच में लगी रहती है। ठीक है, तो चार नंबर जब प्रपोर्शनल होते हैं तो हमने आपको पहले ही बताया, आप चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हो ये, और प्रपोर्शनल का मतलब होता है इक्वल, ऐसे लिख सकते हो ना, ठीक। या चाहो तो डायरेक्ट वो नियम लगा सकते हो, मल्टीप्लिकेशन ऑफ प्रोडक्ट या multiplication of extreme term is equal to multiplication of middle term, या product of extreme term is equal to product of middle term, direct कर सकते हो। सेट बी जिसने देखा होगा 2018 का उसको समझ में आ रहा होगा। या यहीं पर लाकर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करने का तरीका ये है कि x को 25 के साथ मल्टीप्लाई, बीच में इक्वल, और 10 को 15 के साथ मल्टीप्लाई। तो देखो 25 और x जब मल्टीप्लाई होंगे 25x, और 15 और 10 जब मल्टीप्लाई होंगे तो 150 बन जाएगा। ये 25x के साथ मल्टीप्लाई में है, इसको उधर भेजेंगे तो डिवाइड में चला जाएगा, तो इसको हमने यहाँ डिवाइड में भेज दिया। अब ये 25 5 से कटता है, देखना ना, 5 5 जा, और 15 को भी काट देते हैं, 5 3 जा कटा, और 5 से 10 भी कट जाएगा, 5 2 जा, तो ऊपर 3 बचा और 2 बचा, और 3 2 जा कितना होता है 6, तो x की वैल्यू कितनी आएगी, 6 आएगी। ये इसका आंसर होगा। ठीक है जी, x की वैल्यू कितनी आएगी, 6। और इसको आप चेक भी कर सकते हो, देखो मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ यहाँ पर ये सही है कि नहीं।
चेक। ठीक है, ये x था 10 proportionate to 15 is to 25। x की वैल्यू मैंने कितनी निकाली, 6 is to 10 proportionate to 15 is to 25। हम क्या करते हैं, देखो एक्सट्रीम टर्म का मल्टीप्लिकेशन, यही बता रहा था मैं, और ये किसके बराबर होता है, मिडिल, बीच वाले नंबर के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। तो 6 और 25 का मल्टीप्लिकेशन किसके बराबर आना चाहिए, 10 और 15 के मल्टीप्लिकेशन के बराबर। जा करके देखो, छः पंचे तीस का जीरो, तीन आया, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, एक सौ पचास आया। छः और पच्चीस का मल्टीप्लिकेशन यहाँ करते हैं, 15 और 10, ये भी 150। देखो दोनों का मल्टीप्लिकेशन बराबर आया कि नहीं आया, तो ये आपका लेफ्ट हैंड साइड हो गया, ये आपका राइट हैंड साइड हो गया। यही तो होता है प्रोपोर्शन में। इसका मतलब है x की ये जो वैल्यू हमने निकाली है ना, ये बिल्कुल करेक्ट निकाली है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन फिर से रिपीट हो रहा है, हमने पिछले सेट में डिस्कस किया ऑलरेडी। हिंदी में आप पढ़ लीजिए, मैं इंग्लिश में पढ़ रहा हूँ। Find the slope of the straight line. एक स्ट्रेट लाइन हमको दिया है, उसका हमसे क्या पूछा जा रहा है, स्लोप। स्लोप यानी ढलान, जिसको प्रवणता भी बोलते हैं आप लोग हिंदी में, ये ऊपर लिखा भी है देखो, और इसको ग्रेडियंट भी बोलते हैं इंग्लिश में, एक और शब्द समझ लो। और क्या निकालना है देखो, इंटरसेप्ट। तो पिछले लेक्चर में मैंने इंटरसेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझाया था। Intercept cut on the Y axis, ये हमको निकालना है। तो जिसने 2018 सेट बी देख लिया है उसको समझ में आ जाएगी सारी चीज़ें। चलिए हम इसको शुरू करते हैं। गिवन पहले नोट करेंगे क्या क्या चीज़ हमको दिया हुआ है ना। तो सबसे पहले हमको इक्वेशन ऑफ लाइन दिया हुआ है। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, मैं इंग्लिश में लिख दे रहा हूँ, नाराज़ नहीं होना। सरल रेखा लिख लीजिए, इक्वेशन ऑफ लाइन क्या दिया हुआ है देखो, seven x minus two y minus fifteen equal to zero. इसको आपको कंपेयर करना रहता है किससे, compare it with general equation of straight line. और स्ट्रेट लाइन का जनरल इक्वेशन क्या है, y is equal to m x plus c. ये इसका जनरल इक्वेशन होता है स्ट्रेट लाइन का, किसी भी सीधी रेखा का ये नाम है, ऐसा समझ लो, ठीक। तो अगर मुझे जो इक्वेशन दिया हुआ है क्वेश्चन में, अगर मैं इस इक्वेशन को जनरल इक्वेशन की लैंग्वेज में सेट कर दूं इसी तरह, तो उस समय y का कोफिशिएंट 1 होना चाहिए। देखो यहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा ना, इसका मतलब y का कोफिशिएंट 1 बना दूं और बाकी सारी चीज़ें इक्वल के इस तरफ ले जाऊं राइट हैंड साइड में, तब x के साथ जो नंबर हमको दिखेगा, जो कोफिशिएंट दिखेगा वही क्या होगा, स्लोप, और प्लस के साथ बिना x वाला जो नंबर हमको दिखेगा वही क्या होगा, इंटरसेप्ट।
समझ आ रहा है? अंतःखंड जिसको बोलते हैं हिंदी में, इंटर इंटरसेप्ट को अंतःखंड बोलते हैं। ठीक है, ये मैं डिटेल से बता चुका हूँ कि आ, इसका क्या मतलब होता है। फर्दर डिटेल के लिए आप हमारे डायरेक्ट वीडियो पर चले जाइए प्लेलिस्ट में क्लास टेंथ के, और उसमें जा कर के कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का चैप्टर खोल लीजिए, सातवां या छठवां चैप्टर है, छठवां चैप्टर है, उसमें आप इन चैप्टरों को, इन डिटेल्स को जाके आराम से देख सकते हो। वहाँ मैंने डिटेल से समझाया है। इवन हमने पिछले लेक्चर में भी बात की है सेट बी में, सेट ए में, तो वहाँ से आप इसको समझ सकते हो। तो हमारा काम ये है, देखते जाओ ना, नाउ हमारा काम ये है कि हमको जो इक्वेशन दिया गया उसको हम किस लैंग्वेज में सेट करेंगे, इस लैंग्वेज में ऐसा सेट हो जाए। तो देखो ये है seven x minus two y minus fifteen is equal to zero. तो मैं चाहूँ तो सबको उधर भेज दूँ, चलो ठीक है भेज देते हैं। यहाँ मैं बचा लेता हूँ minus two y is equal to, अब ये सेवन एक्स को देखो ना, इधर क्या है पॉजिटिव, इक्वल की उधर जाएगा क्या हो जाएगा निगेटिव। ये फिफ्टीन को देखो निगेटिव है, उधर जा कर के क्या हो जाएगा पॉजिटिव। अब इस टू को भी हमको यहाँ से भेजना है, ध्यान से समझते जाना दोस्त, टू को भी हमको यहाँ से भेजना है। क्यों? क्योंकि y का कोफिशिएंट वन बनाना है, तो टू हटाएंगे तब ना, तो टू से सबको डिवाइड कर देते हैं। तो टू से डिवाइड करोगे तो ये तो कट जाएगा, टू अपॉन टू वन हो गया। सेवन को टू से डिवाइड करोगे तो ये सेवन अपॉन टू दिखेगा, ठीक है, और फिफ्टीन को टू से डिवाइड करोगे तो ये फिफ्टीन अपॉन टू दिखेगा। लेकिन अभी भी एक समस्या है, y के साथ निगेटिव है और हमारे मेन इक्वेशन में y positive रहता है, पॉजिटिव y, तो इसको हमको पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। इसका मतलब है पूरे इक्वेशन को माइनस से मल्टीप्लाई कर दो। तो जब आप यहाँ y को माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। यहाँ मल्टीप्लाई करोगे x को माइनस के साथ तो ये भी माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो प्लस सेवन अपॉन टू हो जाएगा। ये ये प्लस है तो माइनस के साथ जब ये मल्टीप्लाई होगा तो plus minus minus fifteen upon two, ये समझ रहे हो ना, ये देखो ये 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 बन गया। इसको हम एक और ढंग से लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे मेन इक्वेशन में c के साथ पॉजिटिव साइन आता है, since y is equal to m x plus c, तो इसी लैंग्वेज में हम ये वाले इक्वेशन को लिखना चाहते हैं। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ उसको, देखो y is equal to seven upon two x plus, और ये जो माइनस साइन है ना यहाँ, मैं इस पूरे को एक साथ कंबाइन कर ले रहा हूँ, so this is minus fifteen upon two, ये आ गया उसी लैंग्वेज में, ऊपर नीचे आप मैच कर लो। अब इस सिचुएशन में जब y का कोफिशिएंट वन हो जाए तो x को आप नीचे x के साथ कंपेयर कर लीजिए, तो m की जगह क्या दिख रहा है आपको ये, और m क्या चीज़ होता है, स्लोप। इसलिए यहाँ पर स्लोप हमारा कितना हो गया, स्लोप या प्रवणता, प्रवणता कितना हो गया सेवन अपॉन टू, और इंटरसेप्ट जिसको अपन सी से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको हिंदी में अंतःखंड बोलते हैं, वो कितना हो गया माइनस फिफ्टीन अपॉन टू, और यही है इस प्रश्न का उत्तर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, नोट करें इसको पॉज करके। अगला क्वेश्चन हमारा ट्रिग्नोमेट्री से, सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, सेट ए में भी था, सेट बी में भी हमने डिस्कस किया, अब सेट सी में भी आ गया। इसमें मैंने आपको बताया था कि रेगुलर एंगल और इर्रेगुलर एंगल आप पहचान लीजिए। तो मैंने आपको बताया था ज़ीरो हो गया, थर्टी डिग्री हो गया, फोर्टी फाइव हो गया, सिक्सटी डिग्री हो गया, नाइन्टी डिग्री हो गया, ये सब हमारे टेबल में आने वाले एंगल हैं। तो ऐसे एंगल को क्या बोलते हैं अपन, रेगुलर एंगल्स। तो इनकी वैल्यू हम टेबल से उठा के रखेंगे। तो जैसे यहाँ देखो कॉस ज़ीरो दिख रहा है ना, तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू हम टेबल से याद करके आएंगे और यहाँ लिखेंगे, रखेंगे वैल्यू। और ये जो अलग से एंगल दिख रहे हैं, जैसे सिक्सटी सेवन है, ट्वेंटी थ्री, ये रेगुलर एंगल नहीं है, तो इनको फिर हम कॉम्प्लीमेंट्री से चेंज करके और इनको कटाएंगे। समझ रहे हैं बात? ओके, तो कॉम्प्लीमेंट्री वगैरह सारी चीज़ें मैं पहले बता चुका हूँ, तो आप पहले सेट या सेट भी देखो, तब ये क्लियर कट समझ में आएगा। मैं इसको फास्ट बनाना चाहता हूँ। तो अब देखो सॉल्यूशन इसका, हमको क्वेश्चन दिया है two cos sixty seven degree upon sine twenty three degree plus cos zero degree. तो कॉम्प्लीमेंट्री का नियम ये बोलता है कि आप क्या करो, 90 माइनस थीटा की लैंग्वेज में लिखो। मैंने पहले बता दिया डिटेल से दो दो हज़ार अठारह सेट ए सेट बी में देखो जाके। मुझे ना इस 67 को किस लैंग्वेज में लिखना है, 90 माइनस थीटा। तो मैं 90 में से क्या घटा दूं कि 67 ही बना रहे इसका आंसर। तो आप सबको पता होगा जो नीचे लिखा है वही चीज़ घटाना रहता है। 90 माइनस ट्वेंटी थ्री करोगे मतलब ये क्या लिखा है, 90 माइनस ट्वेंटी थ्री, सिक्सटी सेवन लिखा है, सड़सठ, ठीक, ये हमने इस लैंग्वेज में लिख दिया। नीचे क्या लिखा है, sine twenty three degree plus cos zero degree. Cos zero degree की वैल्यू कितनी होती है, कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू जब आप टेबल से देखोगे तो आपको दिखेगा ये वन होता है, ठीक। उसके बाद देखो कॉस के सामने यहाँ 90 डिग्री आया, 90, तो 90 के सामने जब कॉस हो तो कॉस किस में चेंज हो जाता है, साइन में। ये सारी बातें हम पहले कर चुके हैं भाई ना, साइन, और ये जो एंगल रहता है थीटा, ये साथ में चिपक आता है। साइन 23 डिग्री ये हो गया, नीचे में भी साइन 23 डिग्री है और ये प्लस वन। अब ये भी साइन 23, ये भी साइन 23 कट गया, कट पिट के यहाँ क्या बचा वन, वन टू के साथ मल्टीप्लाई में है तो टू वन जा टू और ये वाला प्लस वन, दोनों मिला करके कितना हो गया थ्री। तो ये हमारा आंसर हो गया। आप इसको ऐसे इक्वल साइन लगा लगा के भी ऐसे दिखा सकते हो। तो थ्री इसका आंसर होगा। This is our answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन छठवां क्वेश्चन है हमारा। यहाँ पर फिर से उन्होंने अरिथमेटिक मीन पूछा है और इसको हम डायरेक्ट निकालेंगे अरिथमेटिक मीन। तो मीन निकालने का तरीका हमारा एक्स बार से हम रिप्रेजेंट करते हैं। हम सब जानते हैं कि अपने को क्या करना रहता है, sum of all observation और divided by number of observations. ठीक है, तो सभी ऑब्जर्वेशन हम जोड़ेंगे। तो यहाँ क्या क्या लिखा है देखो, five plus seven plus nine plus eleven plus thirteen plus fifteen plus seventeen plus nineteen, इनको जोड़ना है और जितने ये नंबर हैं उतनी गिनती से डिवाइड कर देना है। तो कैठो नंबर है, देखो मैं गिन रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो हम इसको डिवाइड किससे करेंगे, आठ से। अब सबसे पहले ऊपर हमको इसको ऐड करना है, तो ऐड कर लो फटाफट, ये आपका काम है, मैं भी कर लेता हूँ साइड में जल्दी जल्दी। फाइव और सेवन जोड़ लिए, जल्दी से इसको आप ऐड करो। मैं डायरेक्ट इसका आंसर लिखने जा रहा हूँ, आप लोग अपनी कॉपी में इसको बनाइए। उम्मीद है कॉपी और कलम आप लेके बैठे होगे, ऐसे ही खाली पिक्चर देखने तो नहीं आए होगे, ठीक है ना। तो इसको जब हम जोड़ेंगे तो हमको मिलेगा नाइन्टी सिक्स। जोड़ के देखो, अगर मैं कहीं गड़बड़ी कर दे रहा हूँ तो आप लोग करेक्ट कर लेना ना। एट से हम इसको डिवाइड कर रहे हैं, जैसे ही आप इसको एट से डिवाइड करोगे, करके देखो, एट ट्वेल्व जा होता है, ट्वेल्व एट जा, हाँ बारह अट्ठे छियानवे होता है, तो ये बारह टाइम चला जाएगा। वैसे भी काट के देखो ना यार, आठ का पहाड़ आप एक बार पढ़ो, एट वन जा एट, यहाँ एक बचा सोलह हो गया, आठ दूनी सोलह, तो ये हमारा आंसर हो गया। This is average, ये मीन आ गया हमारा ना। उम्मीद है ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सातवां question, construct a quadratic equation whose roots are four and minus four. तो हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है, ये भी सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो हमको रूट्स दिए हुए हैं, रूट्स ये गिवन लिख रहा हूँ मैं ना, दिया है हिंदी में लिखना। एक रूट को मैं अल्फा मान लेता हूँ फोर, एक रूट को मैं बीटा मान लेता हूँ फोर, समझ रहे हैं। उसके बाद डायरेक्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए हमारे पास एक ढांचा होता है और वो ढांचा है x square minus sum of root, पहले डिस्कस कर चुके हैं हम ये सारी चीज़ें, plus product of root is equal to zero. बस यहाँ आप वैल्यूज़ को पुट करिए, यहाँ पर दोनों रूट को जोड़ना है तो four plus four into x, और यहाँ दोनों रूट को मल्टीप्लाई करना है तो four into four is equal to zero. तो ये हुआ एक्स स्क्वायर माइनस फोर और फोर कितना हो गया एट एक्स, और यहाँ फोर और फोर मल्टीप्लाई हुए तो कितना हो गया फोर फोर जस्ट sixteen is equal to zero. और यही है क्या, बोलो ना क्या, ज़्यादा मिट गया, यही है अपना क्या, क्या चीज़ है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो हमको बनाना था, ठीक है। वर्ग समीकरण या द्विघात समीकरण भी इसको आप बोल सकते हैं। This is required quadratic equation, this is required quadratic equation, ये आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन अगर आप 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, जो बच्चे 2021 में बोर्ड परीक्षा लिखने वाले हैं वो इस क्वेश्चन को नहीं बनाएंगे, इसको स्किप करके आगे चले जाओ, क्योंकि 2021 के लिए ये टॉपिक काट दिया गया था। एपी का एक क्वेश्चन है सम वाला, मैंने ये पिछले वीडियो में बताया था 2018 सेट बी में, सेट ए में। तो चलो सॉल्व करते हैं। बाद में अगर आप देख रहे हो 2021 के बाद कभी भी 2022, 23, 24, 25 कभी भी देख रहे हो तो फिर आप इसको देखोगे और बनाओगे। यहाँ पर हमको एक एपी दी हुई है, ठीक, एपी मैं लिख देता हूँ फाइव नाइन, ज़रूरी नहीं कि बीच में प्लस प्लस लगा के ही लिखोगे, ठीक, ऐसे भी लिख सकते हैं एपी, ठीक। इसमें पहला टर्म क्या दिया है, फाइव। कॉमन डिफरेंस तो आप निकाल ही सकते हो। कॉमन डिफरेंस निकालने का तरीका, आगे वाले टर्म से पीछे वाले टर्म को माइनस कर दो, ये आपको मिल गया कॉमन डिफरेंस। अब हमसे इन्होंने पूछा क्या है, find the sum of twelve term. कै ठो टर्म जोड़ने के लिए बोल रहे हैं, बारह पदों का योगफल। कै पद जोड़ना है, बारह पद जोड़ना है योगफल। तो हमसे कितने टर्म जुड़वा रहा है क्वेश्चन, नंबर ऑफ टर्म को हम रिप्रेजेंट करते हैं एन से, बारह, और हमसे क्या पूछा जा रहा है, सम ऑफ ट्वेल्व टर्म निकालिए कितना आएगा। तो हमको मालूम है सम ऑफ एन टर्म का फॉर्मूला होता है n upon two, two a plus n minus one into d. ये सम ऑफ एन टर्म का फॉर्मूला होता है। अपने को कितने टर्म जोड़ने हैं, बारह टर्म। तो जहाँ जहाँ एन आ रहा है वहाँ वहाँ हम बारह पुट करते चलेंगे। टू इंटू ए क्या है, पहला टर्म फाइव है, एन कितना था बारह माइनस वन, और कॉमन डिफरेंस कितना निकाला मैंने फोर, नौ में से पाँच गया था चार आया था, देखो ऊपर लिखा हुआ है, ठीक। चलो दो से तो बारह कट गया, टू सिक्स या ट्वेल्व होता है तो यहाँ तो छः बचा, पाँच दूनी दस, ये मल्टीप्लाई हो गए, प्लस बारह में से एक गया, ये कितना बन गया ग्यारह, ग्यारह इंटू चार कितना हो गया चवालीस, ठीक है ना। अब सिक्स इंटू दस और चवालीस कितना हो गया, चवालीस और दस चौवन, फिफ्टी फोर। इसको मल्टीप्लाई करना है आपको, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, दो आया, छः पंचे तीस और दो बत्तीस, तो छः सौ चौबीस इसका आंसर आता है। Sum of twelve term is three hundred twenty four, तीन सौ चौबीस ना, ये हमारा आंसर हो गया। तो इसको नोट। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नौवां क्वेश्चन अपन लेते हैं। एक बेलन का व्यास 12 सेंटीमीटर है, यानी the diameter of cylinder is 12 centimetre. और मैं गिवन भी लिखते चलता हूँ।
गिवन। तो सबसे पहले किस फिगर की बात हो रही है, तो फॉर सिलेंडर, और हिंदी मीडियम वाले क्या लिखोगे, बेलन के लिए। ठीक, क्या क्या दिया है देखो भाई, डायमीटर दिया है, डायमीटर को मैं डी से रिप्रेजेंट करता हूँ, ये कितना दिया है 12 सेंटीमीटर। डायमीटर से मैं क्या निकाल सकता हूँ, रेडियस, जिसको आप लोग त्रिज्या बोलते हो, और त्रिज्या क्या होता है, डायमीटर का जस्ट आधा, हाफ कर दिए तो 12 को डिवाइडेड बाय 2 अगर करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, रेडियस मिल जाएगा। कितना हुआ ये, 6 सेंटीमीटर। ठीक है, और हाइट दी हुई है क्वेश्चन में, देखो ऊंचाई दी है, हाइट, इसको एच से हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कितना दिया हुआ है देखो ये 14 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर। आप चाहो तो डायग्राम भी बना सकते हो, बहुत आसान है। कोशिश करो एग्जाम में बिना डायग्राम के ऐसे क्वेश्चनों को छोड़ के नहीं आओ, डायग्राम ज़रूर से ज़रूर बनाओ। ठीक है, और साफ़ सुथरा डायग्राम बनाना, मैं तो कंप्यूटर की स्क्रीन पे बना रहा हूँ तो थोड़ी बहुत मिस्टेक मुझसे हो सकती है, हिल डुल जाए, ठीक है, लेकिन आप लोग ऐसी गलती नहीं करोगे। ठीक, ये ऐसे डायग्राम बना दो, ये हमारा रेडियस हो गया 6 सेंटीमीटर और ये वाली चीज़ हमारी क्या हो गई, हाइट 14 सेंटीमीटर। ये सिलेंडर का डायग्राम बन गया, इतना बनाने में क्या जाता है आपका। ठीक, अब क्या बोल रहा है question, find the whole surface of cylinder. तो इसका फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे। ठीक, होल सरफेस को हम लोग टोटल सरफेस एरिया भी बोलते हैं ना, total surface area of cylinder. Hindi medium वाले क्या लिखोगे, संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ इज इक्वल टू, इसका फॉर्मूला क्या होता है संपूर्ण पृष्ठ का, तो देखो सम, इसको फॉर्मूला हम बना लेते हैं, अगर आपको फॉर्मूला डायरेक्ट याद हो तो ठीक है, अदरवाइज नहीं याद है तो आप मेरा लेक्चर देखो इस पर कैसे फॉर्मूला बनाते हैं, कभी याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक सिलेंडर में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, एक तो होता है ये गोल गोल वाला इलाका, ये बेलन, इसका जो गोल पोर्शन होता है ना, ये ये वाला, इसको बोलते हैं कर्व सरफेस, और ये होता है कितना, टू पाई आर एच, ये गोल गोल यहाँ पर जो कर्व सरफेस होता है ना, ये ये होता है टू पाई आर एच। ऊपर का एक एरिया ये सर्कुलर होता है, ये वाला एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, नीचे भी एक सर्कल होता है बेस में, इसका भी एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. बस तीन ठो तो सरफेस होते हैं, तीनों जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, टोटल सरफेस एरिया। तो इन तीनों को अपन जोड़ देते हैं। देखो एक तो मैं जोड़ दिया two pi r h plus ये वाला ऊपर वाला पाई आर स्क्वायर और नीचे वाला पाई आर स्क्वायर, दो ठो पाई आर स्क्वायर हो गए, टू पाई आर स्क्वायर. अब इसमें कुछ कॉमन निकलता है तो निकाल लेते हैं। देखो टू पाई आर, इसमें भी टू पाई आर है, कॉमन निकाल लेते हैं, टू पाई आर. यहाँ क्या बचा एच, और यहाँ क्या बचा, दो ठो आर थे तो एक आर बचा। ये आपका फॉर्मूला होता है टोटल सरफेस एरिया का, या होल सरफेस एरिया का, या संपूर्ण पृष्ठ का, two pi r into r plus h या एच प्लस आर. चलो वैल्यूज पुट करते हैं ना, टू इंटू पाई की वैल्यू होती है twenty two upon seven, r हमने ऊपर निकाल रखा है देखो छः सेंटीमीटर, हाइट कितना दिया हुआ था चौदह, और रेडियस कितना निकाला सिक्स।
ठीक है, तो कितना कितना आ रहा है भाई देखते चलो, फटाफट मल्टीप्लाई करेंगे। Two into twenty two into six, ठीक, डिवाइड में है सेवन, और ये चौदह और छः जब जुड़ेंगे तो ये क्या बन जाएगा, बीस। तो ऊपर सबको मल्टीप्लाई करके सेवन से डिवाइड करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। टू इंटू ट्वेंटी टू तो चवालीस हो गया, तो चवालीस को आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, छः से, और बीस को मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर आप देखोगे जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे, मैं साइड में यहाँ लिख देता हूँ, तो ये आपको मिलेगा फाइव टू एट ज़ीरो, और डिवाइड किससे करना है, सेवन से। तो जब आप इनको सेवन से डिवाइड करोगे तो ये आपको डेसिमल में कुछ आंसर दे देगा, और ये आंसर आपका आ रहा है five hundred fifty four point twenty eight, point है बीच में ना ये, और ये टोटल सरफेस एरिया है इसलिए किस में आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो ये इतना हमारा आंसर आता है। आप एक बार फिर से चेक करके देख सकते हो, इजी है, कोई कठिन नहीं है। ठीक है, छः और बीस जब मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ बीस तो यही हो जाएगा और चवालीस ये हो जाएगा। तो एक सौ बीस और चवालीस जब मल्टीप्लाई होंगे, एक सौ बीस और चवालीस, तो आपको ये मिलेगा फाइव टू एट ज़ीरो। और जब आप इसको सेवन से डिवाइड करोगे तो आप देखोगे आपका आंसर यही आ रहा है seven fifty four point twenty eight centimetre square. उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ता हूँ मैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर हम लेते हैं। हाँ, और फिर से आपको एक बात बता दें कि देखो भैया, जो बच्चे दो हज़ार इक्कीस का बोर्ड परीक्षा लिख रहे हैं वो इस क्वेश्चन को छोड़ देंगे, क्योंकि पूरा चैप्टर ही कट गया है दो हज़ार इक्कीस वालों के लिए। और अगर आप बाद में देख रहे हो तो इसको आप ज़रूर बनाओगे ना, इसको छोड़ के नहीं जाओगे। क्वेश्चन है, prove that the square of an odd number is an odd number. सिद्ध करके दिखाइए कि विषम संख्या का वर्ग, यानी विषम संख्या का जब आप स्क्वायर करते हैं तो उसका आंसर हमेशा एक विषम संख्या ही आता है। ठीक है, तो चलो बनाते हैं इसको, आसान सा क्वेश्चन है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि विषम संख्या कैसे बनता है। जैसे एक नंबर है x, तो हम श्योर नहीं है कि ये तुम्हारा इवन नंबर है कि ऑड नंबर है। अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूं, किसी भी नंबर को टू से मल्टीप्लाई करो वो टू के टेबल में आएगा, यानी टू से डिवाइड होने वाला बन जाएगा, यानी क्या बन गया, इवन नंबर, यानी सम संख्या बन गया। तो किसी भी नंबर को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वो क्या बन जाएगा, सम संख्या, इवन नंबर। और इसमें आप वन जोड़ दो, किसी भी इवन नंबर में वन जोड़ दिए तो ये क्या बन जाएगा, ऑड नंबर। समझ में आ गया? तो ये ऑड नंबर की निशानी हो गई। इसी चीज़ को यहाँ पे मैं मान लेता हूँ, let one odd number be a, और ए इज इक्वल टू मैं ये मान लेता हूँ टू एक्स प्लस वन। ठीक है, ये ऑड नंबर मैंने मान लिया। मैं ए नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, ऐसे भी लिखोगे तो चलेगा। अब देखो अपने को क्या करना है, हमने एक ऑड नंबर मान लिया है ए फॉर एप्पल। ठीक है, इसका क्या करना है, देखो स्क्वायर। तो चलो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन चलते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। ये मैं लिख रहा हूँ ऑड नंबर ना, टू एक्स प्लस वन लिख दिए। अब स्क्वायर करना है तो बीच में इक्वल लगा तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं। इसका स्क्वायर करोगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा और इसका स्क्वायर करोगे तो ये होल स्क्वायर हो जाएगा, पूरे का स्क्वायर करना है। अब ए स्क्वायर तो ए स्क्वायर ही रहेगा, लेकिन ये कैसा दिख रहा है देखो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर दिख रहा है ना, ऐसा देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम आइडेंटिटी लगाएंगे क्या, A square plus two A B और प्लस बी स्क्वायर। ये तो सब जानते हो, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ऐसा होता है, ठीक है ना। तो यही चीज़ यहाँ पर हम लगा रहे हैं। देखो ए की जगह कौन है टू एक्स, बी की जगह कौन है वन, तो पहले ए स्क्वायर यानी टू एक्स का स्क्वायर, फिर प्लस, फिर टू इंटू ए की जगह है टू एक्स और बी की जगह है वन प्लस बी का स्क्वायर, बी वन है तो वन का स्क्वायर हो गया। अब हम स्क्वायर कर देना है, टू एक्स दोनों का स्क्वायर होगा, टू का स्क्वायर होगा तो फोर, एक्स का स्क्वायर हुआ तो एक्स स्क्वायर, टू और टू मल्टीप्लाई हो गया, ये हो गया फोर एक्स, वन के साथ मल्टीप्लाई हो गया, सब मिला के फोर एक्स और वन का स्क्वायर वन, ये हो गया। अब देखो ना, इसमें ऑड नंबर हमको इसको लेके आना है, यही ना प्रूव करना है कि किसी भी ए को तो मैंने ऑड नंबर माना है, ऑड नंबर का स्क्वायर भी क्या आता है ऑड नंबर, यही प्रूव करके दिखाना है। ऑड नंबर लाने के लिए मुझे इसको किस फॉर्मेट में लाना पड़ेगा, इस फॉर्मेट में, देखो ये टू एक्स प्लस वन के फॉर्मेट में, तो इसका मतलब है टू मुझे निकालना पड़ेगा बाहर। तो देखो इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, क्योंकि हम फोर को टू इंटू टू लिख सकते हैं ना, तो यहाँ से हमने दोनों जगह से टू कॉमन निकाल लिया, तो इसमें से टू निकल गया तो टू एक्स स्क्वायर बचा, और यहाँ से टू निकल गया तो टू एक्स बचा, समझ रहे हो बात को ना, प्लस वन। अब ये जो बीच वाली चीज़ बची बच्चों, ये वाली, ये जो चीज़ बची, इसको हम कुछ मान लेते हैं, इंटीजर ही तो है भाई, एक्स की कुछ भी वैल्यू रखोगे सॉल्व होके एक ठो नंबर ही तो बनेगा ये, तो इसको हम मान लेते हैं, देखो टू और इस पूरे को मैं क्या मान लेता हूँ बी, और ये बाद वाला प्लस वन। तो देखो ये किस फॉर्मेट में आ गया, ध्यान से समझना, ये किस फॉर्मेट में आ गया, किस चीज़ का फॉर्मेट है ये, ये फॉर्मेट है ऑड नंबर का। देखो ना ये टू एक्स प्लस वन उसी लैंग्वेज में आ गया कि नहीं, two B plus one, two M plus one, two N plus one, कोई भी वेरिएबल हो, बी कुछ भी हो, बी कोई इंटीजर होगा, किसी भी इंटीजर को आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा इवन नंबर, और जैसे ही वन जोड़ोगे क्या बन जाएगा ऑड नंबर। तो ए को तो मैंने शुरू में ही ऑड नंबर माना था, ऑड नंबर का स्क्वायर किसके बराबर आया, ऑड नंबर के बराबर, दिख रहा है ना ये ऑड नंबर ही है, तो प्रूव हो गया। इसमें आप डिटेल अगर देना चाहते हैं तो ऐसे लिख सकते हैं, since b is any integer, b is equal to किसकी जगह पर b लिखा हूं मैं, two x square plus two x की जगह, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो b कोई नंबर होगा, देयरफॉर आप ऐसे लिख सकते हो two b is an even number, therefore two b plus one will be odd number. तो प्रूव हो गया ये आपका।
प्रूव्ड। ठीक, तो उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। और चूंकि ये सेट सी है, जैसे हमने सेट बी में आपको बताया है कि बच्चों सेट ए की तरह ही आगे के क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 से लेके क्वेश्चन नंबर 18 तक पूरे सेम रहते हैं सेट बी और सेट सी में, तो फर्दर उसको बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने सेट ए में बना लिया है तो वही क्वेश्चन यहाँ रिपीट होंगे, बस उनकी नंबरिंग ऊपर नीचे हो जाती है। तो खाली हम सेट बी और सेट सी के 10-10 क्वेश्चन ही प्रैक्टिस करेंगे, बाकी क्वेश्चन 11 से 18 तक पूरा सेम रहता है, वो आप सेट ए में जाके देखो। तो बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक देखने के लिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखो, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रखो, सारे चीज़ों का डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, इन सब के pdf वगैरह हम टेलीग्राम पे डाल देंगे, वहाँ से आप इसको प्राप्त कर सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अपन किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.